Hello everyone, welcome to our channel Believe eLearning. आज हम लोग हमारे बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन सब्जेक्ट के अब नेक्स्ट CHAPTER के ऊपर बात करेंगे। आज का हमारा जो CHAPTER है वो है letter of complaint and their reply. हम लोगों ने सारे लेटर्स देख लिए हैं, अब बस हम लोगों को एक एक करके सारे लेटर्स हमें देखना होगा। फॉर्मेट देखो सबका वही है, बस खाली हम आपको एक एक हिंट देंगे कि किस तरीके से आप हर लेटर लिख सकते हैं, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पे हमने एक लेटर लिखा है। सबसे पहले हम बात करेंगे COMPLAINT LETTER की। यहाँ पे CHAPTER है आपका COMPLAINT LETTER। तो देखिए COMPLAINT LETTER में दे क्या रखा है। कंप्लेंट नाम से समझ में आ रहा है किसी चीज़ की कंप्लेंट की जा रही है। तो जब बायर गुड्स परचेज़ करता है तो उसे अगर ख़राब हो गए, डैमेज हो गए, टाइमली नहीं पहुँचे, अगर कोई भी शिकायत होती है तो वो उस, उस टाइप का लेटर लिखता है, उस, उस टाइप से रिगार्डिंग वो लेटर लिखता है अपने सेलर को। तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा COMPLAINT LETTERS में आपका बायर, बायर सेंडर होता है और सेलर रिसीवर होता है। और जब रिप्लाई दिया जाता है तो आपका सेलर सेंडर होता है और बायर रिसीवर हो जाता है, ठीक है। तो इसका ध्यान ज़रूर रखिएगा। और जैसे यहाँ पे दे रखा है write a letter complaining of poor quality of goods and returning them, ये दे रखा है तो इसको लिखना है। सो हमने एग्जाम्पल लिया है, लाइक एक कंपनी है लावण्या गारमेंट्स, ठीक, रिटेलर है, उसने लेटर लिखा है, ये सेंडर है, उसका ये एड्रेस, ठीक, date, reference number, telephone number. अब वो किसको लिख रही है, miss garment M slash S garment house 101 Peddar road Mumbai. ये इनका एड्रेस है, ये इनकी कंपनी का नाम है जिसको वो लिख रही है। तो इन्होंने इनको लिखा, ये रिसीवर हो गई। सब्जेक्ट क्या है, COMPLAINT LETTER है। यहाँ पे आप कंप्लेंट कर रहे हो किसकी, पुअर क्वालिटी ऑफ गुड्स की, ठीक है। अब देखो लिखा हमने, स्टार्ट किया, dear sir, we regret to inform you that your latest consignment of ladies coat is not at all at our satisfaction. यानी कि देखो स्टार्टिंग हमें कैसे करनी है, आपको हिंट मिल चुका होगा। We regret to inform you that that we don't accept it, या ऐसे करके आप स्टार्टिंग करोगे, ठीक है, जिसमें ऐसा लगे कि हाँ आपने उनसे ये एक्सपेक्ट नहीं किया था, आपने चाहा था कि आप उनको बेटर से बेटर क्वालिटी प्रोवाइड कराओगे, ठीक। तो we regret to inform you that that वो रिग्रेट कर रहा है कि आपने जो भी गुड्स, जो भी लेडीज़ के कोट्स उन्होंने मंगवाए थे, जो उन्होंने मंगवाए थे वो उनकी सेटिस्फैक्शन के उनको नहीं समझ में आए, ठीक है। Next, the fur is not good quality as it is not smooth and soft. The clo-, uh, the cloth is also Coarse and looks cheap. यानी कि यहाँ पे बोला गया है कि जो भी गुड आया है, जो भी क्लोथ्स आए हैं, कोट्स वगैरह आए हैं, उनका फ़र वगैरह, उनके उनके अंदर की जो रुई वगैरह होती है वो अच्छी क्वालिटी की नहीं है, ठीक, बहुत ख़राब है, स्मूथ नहीं है, ठीक। और बताया गया कि और भी जो कपड़े हैं वो बहुत ही ज़्यादा चीप टाइप के लग रहे हैं, ठीक है। सो वो तो बात हो गई। नेक्स्ट बात करें तो नेक्स्ट क्या लिखा है, these clothes repel by repel by buyers from the shop, we are unable to offer such goods to our customers and are returning them, uh, them to you. We trust you would supply us good quality in future. यानी कि यहाँ पे आपने बस थोड़ी सी बात कह के और थोड़े पोलाइट वर्ड्स यूज़ करके बात ख़त्म करी। क्या कि वो, उन्होंने बताया कि आपके बायर्स को ही अपने शॉप पे नहीं दे सकते, और क्यों कि अगर वो शॉप को अपने बायर्स को देंगे यानी कि अपने कस्टमर्स को देंगे, सो यहाँ पे क्या होगा, कस्टमर्स उसको डिनाई कर देंगे, वो पसंद नहीं करेंगे जब हमें पसंद नहीं आ रहा है, ठीक है। सो इन्होंने ट्राई किया कि ये रिटर्न करना चाहते हैं आपके गुड्स को, वो रिटर्न कर रहे हैं। और साथ में एक लास्ट वर्ड ज़रूर ऐड करिएगा, last sentence, that we trust you would supply us good quality in future, या ऐसे वर्ड्स का यूज़ करना, ऐसा सेंटेंस बोलना जिसमें ये लगे कि हाँ बायर हमारी इस गलती के बाद भी हमसे कनेक्ट रहना चाहता है और वो कनेक्ट रहेगा, भले आप रहो ना रहो वो बात अलग है, बाकी एक बात है, एक सेंटेंस, ठीक है, वो ज़रूर से लिखिएगा। और देन उसके बाद में योर्स फेथफुली फॉर सेंडर कौन था, लावण्या गारमेंट्स, तो उनका नेम और जैसे परचेज मैनेजर एग्जाम्पल, ठीक है। सो ये था आपका पूरा लेटर कंप्लेंट का। अब जैसे जिस टाइप से आपको COMPLAINT LETTER मिला उसी बिहाफ पे आप इसको रिप्लाई भी करोगे। सो ये था आपका पूरा पोर्शन। आई विश आपको क्लियर हो गया होगा, कोई डाउट नहीं है। अगर कुछ भी है सो कमेंट सेक्शन में मेंशन करना मत भूलिएगा। Thank you.